क्या आप सोच सकते हैं कि आज आप एक लड़का हैं और कुछ महीनों या सालों में आप किन्नर बन जाएं, या फिर कोई लड़की आज लड़की है और कुछ सालों में उसे एक किन्नर के जैसी जिंदगी जीनी पड़ेगी। किन्नरों की स्थिति तो आप हमारे समाज में जानते ही हैं। किन्नर को आज भी हमारे समाज में इज्जत की नज़र से नहीं देखा जाता। वो कहीं बाहर जाकर काम भी नहीं कर सकती, कभी रोड पर तो कभी किसी के घर जाकर या फिर ट्रेनों में जाकर मांग मांग कर अपना गुजारा करना पड़ता है। खैर, इन सब बातों में हम ये तो भूल ही गए कि आप क्या अनुभव करेंगे कि अगर आज आप एक लड़की या लड़का हैं और कुछ सालों में आप किन्नर बन जाएं। ये सुनते ही डर लग जाता है, लेकिन ये सचमुच किसी के साथ हुआ है। ये घटना बिहार की है। बिहार के सिवान की एक किन्नर आज से करीब 10 साल पहले लड़का था और आज वह लड़का किन्नर है। अब आखिर ये कैसे हुआ, हम आपको पूरी जानकारी देंगे। इससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दरअसल इस किन्नर ने गंभीर आरोप लगाते हुए बताया कि करीब 10 साल पहले वह एक लड़का था। परिवार की गरीबी हालत की वजह से वह नाच गान करके रुपये कमाकर अपने परिवार का भरण पोषण किया करता था। इसी बीच एक दिन वह नाच गान करने के लिए रोसड़ा के दूधपुरा गांव आया और इसी कार्यक्रम के दौरान इसकी मुलाकात चंदन से हुई, जिसके बाद यह पहली मुलाकात दोस्ती में बदल गई। फिर कुछ दिन बाद सर्जरी कराकर चंदन ने इसके प्राइवेट पार्ट को हटवा दिया, जिसके बाद दोनों एक साथ मिलकर पति पत्नी की तरह रहने लगे। किन्नर ने बताया कि करीब 2 साल पहले चंदन अचानक से गायब हो गया और बाद में पता चला कि उसने किसी लड़के से शादी कर ली है। जब मैं फिर से समस्तीपुर के चंदौली गांव चंदन के पास गया तो उसने कहा कि वो उसकी पत्नी और मुझे दोनों को एक साथ रखेगा। सब कुछ ठीक चल रहा था कि पिछले 1 जून को चंदन घर से गायब हो गया, जिसके बाद वह खोजबीन करने पहुंचा तो चंदन और उसके परिजनों ने उसके साथ मारपीट की और उसे भगा दिया, जिसके बाद सिवान की किन्नर ने 2.5 लाख रुपए नगद और अस्सी हजार के जेवर लेकर भागने का चंदन पर आरोप लगाया है। साथ ही साथ बहला फुसलाकर प्राइवेट पार्ट की सर्जरी करवाने का भी आरोप है। मामले में उजियारपुर पुलिस ने सिवान जिला के उपीसराय थाना अंतर्गत निजामपुर निवासी रोशनी किन्नर के आवेदन पर प्राथमिकी दर्ज करके जांच पड़ताल शुरू कर दी है। आवेदन में किन्नर ने उजियारपुर थाना के चंदौली निवासी बिंदु सहनी के पुत्र चंदर सहनी पर आरोप लगाया है। हालांकि ऐसे मामले पहले भी आ चुके हैं जहां 14 साल का एक नाबालिग खाने में नशीली चीज खाकर बेहोश हो गया और होश में आया तो किन्नर बन चुका था। पीड़ित ने शिकायत में बताया कि वह बेहद गरीब परिवार से आता है और किन्नर समुदाय के एक शख्स के पास काम करता था।
पीड़ित ने आगे बताया कि एक साल तक उन्होंने बड़े प्यार से रखा, बाद में दिल्ली घुमाने के नाम पर आंध्र प्रदेश लेकर गए और वहां खाने में कोई नशीली चीज मिलाकर खिला दी और पीठ में इंजेक्शन लगाकर बेहोश कर दिया। जब उसे होश आया तो शरीर पर कई जगहों पर इंजेक्शन लगी हुई थी। बाद में पता चला कि ऑपरेशन कर प्राइवेट पार्ट को हटा दिया गया है। पीड़ित के मुताबिक उसे वहां से कई परेशानियां हुई। उन लोगों ने इस बारे में किसी को बताने पर जान से मारने की धमकी भी दी। इसके बाद वह डर गया और किन्नर के रूप में काम करने लगा। करीब आठ साल में उसके पास जो भी पैसा इकट्ठा हुए वह भी इन लोगों ने छीन लिया। पीड़ित बताया कि आरोपियों को पठानकोट से संबंधित एक डॉन का साथ हासिल है। उसकी जिंदगी बर्बाद हो चुकी है और वह ना तो लड़का है और ना ही लड़की। उसने न्याय की गुहार लगाई है और पुलिस से आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग की है। बाकी आप इस अजीबो गरीब घटनाओं के बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। धन्यवाद।